हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक शॉर्ट स्टोरी जिसका नाम है The Necklace. ये स्टोरी एक French writer Guy de Maupassant के द्वारा लिखी गई है, जो कि बहुत ही फेमस है अपनी स्टोरी में ट्विस्ट एंडिंग के लिए। मतलब कि वो जो भी स्टोरी लिखते थे उसके आखिर में एक ट्विस्ट डाल देते थे। और उसके अलावा ये जो स्टोरी है वो सबसे पहले एक फ्रेंच न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई थी जिसका नाम था ले गॉलॉइस, और वो जो डेट थी सेवनटीन फरवरी 1884। अब हम उसके प्लॉट के बारे में डिस्कस करेंगे। इस कहानी में टोटल तीन कैरेक्टर्स दिए हुए हैं। पहला है मथिल्डे, दूसरा है लॉयसल। मथिल्डे जो है वो लॉयसल की पत्नी है, और तीसरा कैरेक्टर है मैडम जीन फॉरेस्टियर जो कि मथिल्डे की सहेली है। कहानी की शुरुआत में मथिल्डे जो है वो अपने आप को अमीर इमेजिन करती है। वो चाहती है कि वो रईसों वाली ज़िंदगी जिए, लेकिन वो पैदा हो जाती है क्लर्क्स की फैमिली में। उसका पति लॉयसल जो है वो लो पेड क्लर्क है, मतलब कि उसकी सैलरी बहुत ही कम है। लेकिन फिर भी वो अपनी पत्नी को खुश करने के लिए सारे प्रयत्न करता रहता है। बहुत प्रयत्नों के बाद उसे एक बॉल का इनविटेशन मिला होता है। बॉल का मतलब पार्टी है, उस टाइम पर पार्टी को बॉल कहा जाता था। तो उसका उसको इनविटेशन मिलता है जिसको मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन स्पॉन्सर कर रहा होता है। और लेकिन मथिल्डे जो है वो इस पार्टी में आने से मना कर देती है क्योंकि उसके पास पहनने के लिए अच्छे कपड़े नहीं हैं। और लॉयसेल जो है वो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए उसे 400 फ्रैंक्स दे देता है, जो कि उसने अपने दोस्तों के साथ हंटिंग यानी कि शिकार पर जाने के लिए इकट्ठे किए होते हैं, वो उसको ड्रेस ख़रीदने के लिए दे देता है। आज की तारीख में अगर 400 फ्रैंक्स की हम कीमत लगाए तो लगभग ढाई हज़ार डॉलर होते हैं, जो कि इंडियन करेंसी में 2 लाख रुपए होते हैं। तो पैसे दे देता है 400 फ्रैंक्स, जिससे अब वो अच्छी ड्रेस खरीद सकती है। लेकिन फिर भी मथिल्डे खुश नहीं है क्योंकि उसके पास पहनने के लिए कोई अच्छी ज्वेलरी नहीं है। तो वो फिर अपने पति को फिर से बताती है। तो लॉयसल बोलता है कि अब ड्रेस मेरे पास जितने पैसे थे उतने तो मैंने तुम्हें दे दिए, तो तुम ऐसा करो ना कि फूलों का कुछ अच्छा सा फ्रेश फ्लावर्स का बनाकर पहन लो, वो भी अच्छा ही लगेगा। या तो फिर अपनी जो दोस्त है मैडम जीन फॉरेस्टियर, उन उससे कोई जो अच्छी ज्वेलरी हो वो बोरो कर लो। तो दूसरा जो ऑप्शन है वो मथिल्डे को अच्छा लगता है, तो वो मैडम जीन फॉरेस्टियर के पास जाती है और सिर्फ एक नेकलेस ही लेती है, डायमंड नेकलेस, जो कि उसे पसंद आता है। फिर वो पहनकर बॉल में जाती है, पार्टी में जाती है, और वहाँ पर वो सारे लोग उसकी बहुत तारीफ़ करते हैं और ये सब <laughs> उसको खुशी दे रहा है अभी कुछ देर के लिए ही। तो जैसे ही थोड़ी देर बाद पार्टी ख़त्म हो जाती है और सारे लोग अपने घर जा रहे होते हैं, इसी दौरान मथिल्डे और लॉयसल भी घर जा रहे होते हैं। और मथिल्डे को पता चलता है कि उसका जो नेकलेस था वो कहीं खो गया है, उसके गले में नहीं है अभी।
तो वो दोनों पति पत्नी नेकलेस को यहाँ वहाँ ढूँढने लगते हैं, लेकिन बहुत ढूँढने के बाद भी नेकलेस मिलता नहीं है। फिर अब ये दोनों ईमानदार और खुददार तो है ही, इसलिए ये क्या करते हैं कि ये सोचते हैं कि इसके जैसा ही दूसरा नेकलेस हम मैडम जीन फॉरेस्टियर को दे देंगे। तो वो जाते हैं शॉप, जो ज्वेलरी की शॉप होती है वहाँ पर जाते हैं और इसके जैसा ही सेम टू सेम एक दूसरा नेकलेस देखते हैं जिसकी कीमत चालीस हज़ार फ्रैंक्स होती है। और फिर मथिल्डे बोलती है उस दुकान वाले को कि हमारे साथ ऐसा ऐसा हुआ है और थोड़ा बार्गेनिंग करने की कोशिश करती है, भाव कराती है उसका। तो आखिर में जो शॉप का ओनर है वो छत्तीस हज़ार फ्रैंक्स में मान जाता है और फिर वो छत्तीस हज़ार फ्रैंक्स में ख़रीद लेते हैं। छत्तीस हज़ार फ्रैंक्स चुकाने के लिए कुछ तो लॉयसेल अपने पिता से मिले पैसों का उपयोग करता है और बाकी जो पैसे बचते हैं वो भारी ब्याज पर ले लेता है। और फिर ये जो नेकलेस ख़रीदा है वो मथिल मथिल्डे जीन फॉरेस्टियर को वापस लौटा देती है। जीन फॉरेस्टियर को पता भी नहीं चलता कि ये उसका दिया हुआ नेकलेस नहीं है। तो अभी जो ब्याज पर पैसे लिए हैं उसे भी तो लौटाना है, तो दोनों पति पत्नी बहुत ही मेहनत करते हैं। अभी घर का सारा काम मथिल्डे खुद करती है, पहले काम वाली रखी हुई थी, उसके अलावा लॉयसेल भी ओवर टाइम करने लगा है रात को, जिससे कि ज़्यादा पैसे मिल सके और वो जल्दी ही ब्याज के पैसे चुका दें। तो आखिरकार दस सालों के बाद वो सारे पैसे चुका देते हैं। उसके बाद कुछ दिनों बाद क्या होता है कि मथिल्डे जीन फॉरेस्टियर को मिलती है कैंप सिलिसिस नाम की जगह पर, और वहाँ पर वो उसको देखती है। पहले तो जो जीन फॉरेस्टियर है वो मथिल्डे को पहचानती ही नहीं, क्योंकि इस तरीके की गरीबी में से निकली होती है कि उसका चेहरा पूरा ही बदल गया होता है। फिर वो जीन फॉरेस्टियर को आखिरकार सामने से जाकर मिलती है और फिर उसके मन में जो बात होती है वो आखिरकार बता ही देती है कि ऐसा ऐसा हुआ है हमारे साथ। तो जो जीन फॉरेस्टियर है वो भी बहुत ही लंबे शौक में चली जाती है कि अगर तुमने मुझे पहले पूछा होता तो मैं मैं ही तुम्हें बता देती कि वो नेकलेस तो नकली था, वो ओरिजिनल डायमंड नेकलेस था ही नहीं, उसकी कीमत तो शायद चार सौ फ्रैंक्स ही होगी और तुमने मुझे छत्तीस हज़ार फ्रैंक्स का जो डायमंड नेकलेस है ओरिजिनल वो दे दिया। तो इस तरीके से स्टोरी ख़त्म हो जाती है।